हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल जहांसिकी रानी कुनर विभा जैसे सेरियल्स में काम करकर मुश्वर हो चुके एक्ट्रेस क्रातिका सेंगर आज किसी भैचान की मौतार चली है आज इस वीडियो में मैं आप लोगो बताओगी क्रातिका सेंगर की लाइफस्टाइल क पू loyal उनकी फैमिल में कौन-कौन ही उनकी शादी होगी है या फिर बो कोई रिलेशन्सटीप में हैं उनकी से Civालरी कितनी हैं अभी तक बैंक बैलेंस कितनी है इन साभावोगा जवाब मिलेगा इस वीडियो में अगर आप उनके ábढूंकर फैन हैं तो इस वीडियो को अं उनका निकने में चिंकी और कार्टू 3rd July 1986 में उनका जनम हुआ था उनका बिर्थ प्लेश है कानपूर उत्तर प्रदेश उनका हाइट है 5 feet 5 inch और उनका वेट ही 55 kg उनकी फिगर मेसरमेंट है 34-26-36 उनकी जोडाइक साइन है कैंसर साल 2023 में उनका डियले छे 37 उनके हॉबी से स्वीमिंग, शॉपिंग, ट्रैबलिंग और उनने बुक्स को इना बहुत पसंद है चलिए जान लेते हैं उनकी एडुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में उन्होंने कानपूर की मिठोर्डिस्ट हाइ स्कूल से अपनी स्कूलिंग कम्प्लीट की है इसके बाद उन्हें नौइडा की म.I.T. उन्वरसिटी से अपने हाइस्ट ट्रीज की है उनकी एडुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो उन्होंने मास कम्युनिकेशन में ग्राजिशन के डिग्री हासिन की है उनकी प्रफेशन की बात की जाए तो वो एक आक्ट्रेस है चलिए जान लेते हैं उनकी केरियर के बारे में टीवी इंडस्ट्री में कदम रखने से पहले क्रातिका मुंबई में हंगामा टीवी चैनल की अड़डाइसिंग एजेंसी में काम क्या करते थे साल 2000 में उन्होंने टीवी सीरियल क्योंकि सास भी कभी बहुती सीरियल के साथ तलिवीशन इंडस्ट्री में अपना पहला डिब्यूट गया था साल 2001 में वो कसौटी संदिगी की सीरियल में प्रेना निहाल गरेवाल की करिदान में नज़र आए थी साल 2000 रात में उन्हें टीवी सीरियल क्या दिल में है में देखने को मिला था ठीक उसी साले वो नज़र आए थी रियाल्टी शो लक्स पॉन जितेगा बॉलिट का टिकेट क्राफिका कॉमिटी शो बुरा नमानों होली है में भी नज़र आए थी उनकी पॉपलराइटी दुगनी होती चले गई जब वो टीवी सीरियल जांसी की राने सीरियल में राने लक्ष्वीबाई की किर्दार में नज़र आए थी दर्शकों का उनका एक किर्दार बहत पसंद आया था साल 2014 में वो देवों के दिव महादीर सीरियल में मन्शा की करदान में नज़र आय थी साल 2015 में उन्हें जी टीवी की सीरियल सर्वीस वाली बखों में पाइल की करदान में देखने को मिला था साल 2016 में वो नज़र आय थी قसंत तेरे प्यार की सीरियल में जहां पर उन्होंने तनों का करदा निभाया था साल 2017 में वो चंदुरकांत सीरियल में भी नज़र आय थे उन्हें आखरी बार देखने को मिला था चोटी सरदारनी में साल 2014 में उन्होंने माई फादर गॉट फादर फिल्म के साथ बॉलिट इंडस्ट्री में अपना पहला डिव्यूट दिया था चलिए देख लेते ही उन्हें अभी तक कितने अवार्ड्स मिले गए साल 2007 में उन्हें स्टार्ट परिवार फिरिट नारी अवार्ड दिया था साल 2010 में उन्हें जीर इष्टे फियवरिट बीटी का अवार्ड दिया था साल 2011 में छहास्त questioning आनए सीरियल में उनकी कि रोड्स को देखती हुए उन्हें विख टलबिशन वीड कैरेक्टर तीमिल का 지nt अवाडोड दिया गया था सा नौ begin वार्देगा साथ 2 सॉसर बारा में उह्हें उमिनाचिवर्स अधि-अबाधि का था प्रक। उसी साल में उन्हें Best Actors और Best Celebrity Jury की काटेगरी में 5th Boroplast Gold Award दिया गया था। साल 12-16 में उन्हें G Gold Award और Indian Television Academy Award दिया गया था। साल 12-17 में उन्हें Colors Golden Petal Best Story Award और Indian Television Award दिया गया था। साल 12-17 में उन्हें गर विंटन Television Award दिया गया था। चलिए जान लेते हैं उनके फैमिली में कौन-कौन है। उनके फैमिली के बारे में बात करी तो वो Middle Class Hindu राजपुत फैमिली से बिलाउं करती है। उनके पिता का नाम है वेदान सेंगद। उनकी मा का नाम है कलपना सेंगद। उनका एक भाई है जिनका नाम है अनुराग सेंगद। उनके पर्सनल एपिर्स की बात की जाए तो मीडिया में ये बात सामने आए थी कि वो बॉलू डैक्टर शुश्मिता सेंगी भाई राजीव सेंग को कई महिनों तक डीट कर चुकी है। साल 2014 में उन्होंने बॉलू डैक्टर निकितंधिर से शादी रचाए थे। अभी कपल का एक बैवी गरल ही जिनका नाम है देवी का धिर। चलिये जान लेते हैं उनके इनकम के बारे में। उनकी सारे के बार्ण में बात की जाए तो पारभी सोट के लिए वो डो लाख रुपए लेती है। उनका नेट ओरती हैं 62 करोर। चलिए देखते हैं उनकी कार कलेक्षन उनके पास श्यागवर एक सिम मौरिल की कार है जिसका कीमत ही 55 लाग चलिए जान लेते हैं क्राथिका सिरिंगर के बारे में कुछन के ही बाते प्राथिका सिरिंगर टीवी इंडिस्ट्री में रहने के बावजूद उन्हें स्मोग और अलकॉल पीना विल्कुल भी बसंद नहीं है अक्ट्रिस नॉन वेजिटेरियन खाने की बहुत ही शौकिन है एक इंटेविय के दोरान उन्हें बताया था कि कॉलिज की परहाई के लिए वो दिल्ले में तीन साल तक थी और यह तीन साल उन्होंने अपने फैमले को बहुत मिमिस किया और यहां तक कि वो अपने फैमले के इलावा इस शहर में बहुत यांसे फिल करती थी थे आपको बता दे कि प्रादिका के ससूर पंकच थी एक जानी माने टीवी आक्टर है जिन्होंने एटीज की जमाने में महाभारत में कंड का कृदा निभाया था एक्टरिस को ज्यादा मेकप यूज करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है वो सिर्फ पाजर लगाती है जब वो पुनरविबस सीरियल में काम कर रही थी तो तब उन्हें आठ से नौ सीरियल के ओफर्स मिले थे लेकिन उन्होंने सारे ओफर्स ठुकरा दिये थे विग बॉस सीजन 9 से मुष्यूर होने वाले एक्टरिस सिर्फिक चौधरी को कसन तेरे प्यार की सीरियल में लीड चोल मिला था लेकिन बाद में ये किरदार क्रातिका सींकर को मिल गया था एक्टरिस को एक ही टाइम पर मल्डिपल काम करना बिल्कुल भी पुसंद नहीं है एक्टरिस बहुत ही कम मेकप करती है और उनकी फीबरेट मेकप ब्रैंट है मेबलेन क्रातिका को रेटी शो फियर फैक्टर खत्रों के खिलारी में पार्डिसिपिट करने का बहुत ही शौक है लेकिन उनके पैरेंट्स और उनके पती ने इस शो में पार्डिसिपिट करने के लिए उन्हें मना कर दिया है इसका कारण ये छांस के राने सीरियल में काम करने वक में दे सीकेट वाई रॉंड अब राइन की बुक्स परना बेहत पसंद करती है एक्ट्रेस शृतिछा और प्रियांका चोप्रा को बहुत ही पसंद करती है उनका फीवरिट ड्रिंक है मौसमिका जूस उनकी फीवरिट मुवी है घोस्ट राइडर आपको बता दे कि एक्ट्र रॉंड रेसे से ज्यादा वेस्ट्रेस पहना ज्यादा बसंद है वह भगवान पर बहुत ही ज्यादा विश्वास करती है एक्ट्रेस फिटनेस ट्रिक है और अपने आपको मेंजिन करने के लिए हर रोज जिन जाती है अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो लाइक और कीजिएगा और अगले वीडियो में आप किसका लाइफ सार देखना चाहते हैं वो कमेंट करके हमें जरूर बताए थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो टेलिविशन दुनिया की छोटी बड़ी न्यूस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कॉमेंट लाइक जरूर करना फिर मुलाकात होगे अगली वीडियो में